तो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल गार्डन गिल में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रोज़ प्लांट्स की केयर के बारे में। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपके प्लांट्स के जो नीचे जितने भी सूखे पत्ते हैं, जितने भी जो जितने भी नदीन हैं, उन सभी को आपने हटा देना है। अगर आप हटाते रहोगे तो आपका प्लांट्स है वो अच्छा और तंदुरुस्त और भरा भरा रहेगा। अगर आप इसको नहीं हटाओगे तो आपके प्लांट्स के नीचे जो फंगस है उसकी दिक्कत आ सकती है, जो फंगस की समस्या वो आना स्टार्ट हो जाएगी। तो आपने सबसे पहले अपना प्लांट्स है उसके नीचे आपने सभी के इसी तरह सूखे पत्ते और जितने भी नदीन है सभी को आपने हटा देना है। हटाने के बाद आपने आगे क्या करना है वो भी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों, आगे आपने क्या करना है, आगे आपने जैसे देख सकते हो कि हमारे पास फ्लावर्स हैं, काफ़ी अच्छे आए हुए हैं। बहुत सारे जो फ्लावर्स हैं वो आकर मुरझा जाते हैं, तो उसके बाद आपने उन सभी की कटाई करनी है। जितने भी आपके फ्लावर हैं वो आकर मुरझा जाते हैं, तो आप देख सकते हो कि हम इसकी जो प्रूनिंग है वो कर रहे हैं। तो आपने भी इसी तरह एक दो पत्तों के साथ नीचे वाली टहनी की आपने इसी तरह जो प्रूनिंग है वो करनी है। अगर ऐसा करोगे तो आपका जो प्लांट्स है वो अच्छे से ग्रोथ करेगा और उसकी जो ब्रांच है वो और बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी और आपके प्लांट्स के ऊपर जो भारी फूल भारी मात्रा में जो फ्लावर्स आएंगे और आपका जो प्लांट्स है वो काफ़ी हेल्दी बन जाएगा। तो आप देख सकते हो कि हमने इसी तरह सभी प्लांट्स की कटाई की हुई थी। तो जैसे आप देख सकते हो जो ब्रांचेस है वो आगे और आ रही है। तो आगे आपने इसी तरह सभी की कटाई करने के बाद जितने भी आपने सभी ब्रांचेस की कटाई की है उनके ऊपर आप जैसे आप देख सकते हो कि हमने हल्दी लगाई है, तो आप भी इसी तरह हल्दी लगा सकते हो। नहीं आपके पास कोई भी फंगीसाइड है वो आप लगा सकते हो। यह निकालने से जो आपका जो प्लांट्स है वो अच्छे चलेगा, आगे इसकी जो ब्रांच है वो सूखेगी नहीं। बहुत सारी दिक्कत आती है कि आपके जो प्लांट्स की जो गुलाब की जो ब्रांच है वो सूखना स्टार्ट हो जाती है। तो आपके प्लांट्स की जो ब्रांच है वो बिल्कुल नहीं सूखेगी और आपका प्लांट्स अच्छे से ग्रोथ करेगा और अच्छे से काफ़ी फूल आएंगे, तो आपका प्लांट्स काफ़ी हेल्दी और भारी मात्रा में चलेगा। तो आप अगर ये तीन चार ट्रिक आपको मैं बताऊंगा अच्छे से करोगे तो आपका प्लांट प्लांट है जो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो आगे आपने क्या करना है, आपने आपके प्लांट्स के जो नीचे जो जंगली जो देसी गुलाब हो जाते हैं उसको आपने हटाना है। तो आप देख सकते हो कि इसके नीचे काफ़ी जो जंगली हो चुके हैं जो ग्राफ्टिंग के नीचे हुए हुए हैं, तो आपने इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। जैसे आप देख सकते हो कि हमारे प्लांट्स में ये बहुत ब्रांचेस निकली हुई है, काफ़ी इनकी जो हाइट काफ़ी हो चुकी है, तो इसको आपने कट करना है। तो ये अगर इसको कट कर दोगे तो आपका जो प्लांट्स है वो हाइब्रिड वाला दूसरा वो सही रहेगा, नहीं तो ये देसी बन जाएगा, तो इस पर फ्लावर्स भी नहीं आएंगे। आपका प्लांट्स अक्सर ग्रोथ करेगा लेकिन इस पर फूल नहीं आएंगे। आपने इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। आपने सभी के नीचे इसी तरह जो जंगली गुलाब है उसकी आपने कटाई करनी है, तो इसको बिल्कुल नहीं होने देना। सभी की आपने एक एक करके सभी की इसी तरह इस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है। तो इसी तरह आपने एक एक करके अपने प्लांट्स की जितनी भी ऐसे देसी जो इसकी ब्रांचेस हो जो जंगली है उसको आपने हटा देना है, तो उसको कट कर देना है। तो दोस्तों इसकी अलग से ही पहचान होती है, इनकी जो पत्ती है वो बारीक होती है। जो हमने ग्राफ्टिंग वाला हमारा जो रोज़ होता है इसकी जो पत्ती है वो मोटी होती है। तो इसी तरह आपने सभी को हटा देना है, तो आपका प्लांट्स इसी तरह ग्रोथ भी करेगा, फ्लावर्स भी आएंगे और हेल्दी भी बन जाएगा। तो इसी तरह आपने इन चीज़ों का खास ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हो कि हमारे हाथ में ये काफ़ी देख सकते हो आप जंगली जो हमने अभी निकाला है तो काफ़ी हो चुका है। तो आपने भी इस चीज़ का खास ध्यान रखना है, अपने प्लांट्स के अंदर आपने ये जंगली गुलाब बिल्कुल होने नहीं देना है, तो आपका प्लांट्स अच्छे से फिर ही चलेगा। तो आगे हम बात करेंगे खाद के बारे में। तो जैसे देख सकते हो कि हमारे पास इसको आपने हफ्ते में एक बार अपने प्लांट्स को रंबी के रंबी ने इसमें उगालना है, उसके बाद आपने इसमें ऑर्गेनिक खाद लगानी है। जैसे आप देख सकते हो कि हमारे पास एक तो जैसे आप देख सकते हो रूडी की जो हमारे पास खाद पड़ी हुई है, और एक हमारे पास देख सकते हो अभी हम रूडी की खाद है वो डाल रहे हैं, और दूसरी हमारे पास ऑर्गेनिक खाद है। तो आपने हल्की हल्की गुडाई करके अपने पॉट की उसमें आपने हल्की हल्की वो लगा देनी है। तो उसके साथ ही आपने जो हमारे पास दूसरी हमारी ऑर्गेनिक खाद है वो आपने वो भी लगा देनी है साथ में। तो ये लगाओगे तो आपका प्लांट्स अच्छे से इनको एनर्जी मिलेगी, ग्रोथ एनर्जी के लिए फ्लावर्स भी आएंगे। तो इसको बाद इसी तरह गुडाई करके एक दो घंटे बाद आपने लगा देना है। तो दोस्तों अगर आपको मैंने जो अभी आप बातें बताई हैं, अगर सभी का आप ध्यान रखोगे तो आपका प्लांट्स है वो हंड्रेड परसेंट ग्रोथ करेगा, हंड्रेड परसेंट उस पर फूल आएंगे। तो इसी तरह मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, हमारे पास दो रोज़ है हमने पॉट में लगाए हुए हैं। तो आप देख सकते हो इसकी हमने कोई ज़्यादा पॉट की साइज साइज भी नहीं है, ये सिर्फ दस इंची पॉट में लगा हुआ है। तो देख सकते हो कि जो हमारे जो प्लांट्स है वो काफ़ी हैवी बने हुए हैं, काफ़ी हेल्दी हैं। तो हम इसी तरह सभी की ध्यान रखते हैं, सभी की कुटाई करते हैं फ्लावर्स की। और इस पर नीचे आप देख सकते हो पॉट में कोई भी नदीन नहीं है, जैसे ग्राफ्टिंग की हुई है, इसके नीचे कोई भी जंगली प्लांट्स नहीं है। तो अगर आप भी इन बातों का ध्यान रखोगे तो आपका प्लांट्स भी जैसे आप देख सकते हो वैसे ही आपका हेल्दी बन जाएगा। और इसके ऊपर फ्लावर्स भी आएंगे। तो आप देख सकते हो फ्लावर्स कुछ हैं, कुछ जो कलियाँ वो काफ़ी बन गई है, आप देख सकते हो चार चार पाँच पाँच कली है जो भी बन चुकी है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर लेना।